नमस्कार, मैं हूं लीला। स्वागत है आपका हमारे चैनल में। आज का विषय है धनतेरस पर और दीपावली पर झाड़ू का पूजन कब करें और कैसे करें। धनतेरस के दिन हम सब झाड़ू खरीद कर लाते हैं। झाड़ू को माँ लक्ष्मी का ही स्वरूप माना जाता है। धनतेरस के दिन झाड़ू खरीदना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन झाड़ू खरीदते समय कुछ नियमों का पालन करना बहुत जरूरी होता है। धनतेरस पर झाड़ू दोपहर के बाद और सूर्य अस्त के पहले ही खरीदना चाहिए। इतना नहीं इतना ही नहीं, सूर्य अस्त के बाद झाड़ू को घर में नहीं लाना चाहिए। झाड़ू रात्रि में भी नहीं लाना चाहिए। धनतेरस के दिन प्रदोष काल के पहले ही झाड़ू की खरीदारी कर लें। आप फुल झाड़ू, जूट का झाड़ू भी ला सकते हैं, सींक वाली झाड़ू या फिर खजूर की झाड़ू भी ला सकते हैं। झाड़ू का हैंडल प्लास्टिक का हो सकता है, परंतु फर प्लास्टिक के नहीं होने चाहिए। धनतेरस के दिन हम झाड़ू खरीद कर लाते हैं, उसके बाद आप उसकी पूजा करें। जिस जगह पर आपने झाड़ू का पूजन करना है उस जगह को अच्छे से साफ सफाई करें और शुद्ध कर लें। उसके बाद सबसे पहले आप जल का छींटा लगाएं, फिर मौली बांधें। उसके बाद के बाद रौली से तिलक करें, अक्षत अर्पित करें, शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं, फूल अर्पित करें, भोग अर्पित करें। दिवाली पर जितनी पूजा होती है खीर बतासे का भोग लगाएं। उसके बाद आप झाड़ू को धूप दीप दिखाएं और इस तरह झाड़ू का पूजन करें। इसके बाद आप हाथ जोड़कर माँ लक्ष्मी को प्रणाम करें, अपने घर में आने के लिए विनती करें। उसके बाद हाथ में जल लेकर तीन बार झाड़ू के ऊपर से घुमाएं। झाड़ू का पूजन सूर्य अस्त से पहले ही करें। झाड़ू का पूजन आप धनतेरस पर भी कर सकते हैं, दीपावली पर भी कर सकते हैं। दीपावली पर भी पूजा आप सूर्य अस्त से पहले ही करें। पुरानी झाड़ू को आप दीपावली के अगले दिन फेंक सकते हैं। पुरानी झाड़ू को शनिवार या अमावस्या को फेंक देना चाहिए। गुरुवार, शुक्रवार, एकादशी को झाड़ू ना फेंकें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching this video.